Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. Guys, इस बार एनटीए ने काफ़ी बड़े चेंज किए हैं Eligibility Criteria में। जैसे कि आप देख सकते हो पॉइंट नंबर एच जो कि आपकी स्क्रीन पे है, ये एनटीए की तरफ से इशू किया हुआ इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है। इसमें लिखा हुआ है the candidates have having passed a four year और eight semester bachelor degree program should have minimum seventy five percent marks in aggregate. मतलब यहाँ पर ये बात कही जा रही है कि जो स्टूडेंट चार साल वाला ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कर चुके हैं वो स्टूडेंट्स भी एलिजिबल हैं UGC NET एग्ज़ाम देने के लिए, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। बट एक बार अगर आपने एग्ज़ाम पास कर लिया तो उसके बाद आप ओनली एंड ओनली पीएचडी में एडमिशन के लिए और JRF that is junior research fellowship के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। आपको एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर की जो एलिजिबिलिटी है वो आपको नहीं मिलेगी, वो मिलेगी आफ्टर कंप्लीटिंग पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर पीएचडी प्रोग्राम। तो ये आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। So the candidates who are pursuing four year और एट सेमेस्टर बैचलर डिग्री वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो इनकी परफॉर्मेंस रहेगी इस एग्ज़ाम में, तो पीएचडी एडमिशन के लिए उनको विद इन वन ईयर अप्लाई करना होगा, और अगर वो विद इन वन ईयर अप्लाई नहीं कर पाएंगे सो इन दैट केस जो उनका सर्टिफिकेट होगा, जो उनका स्कोर कार्ड होगा पीएचडी में एडमिशन के लिए, वो ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। उनको दोबारा से फिर अगेन UGC NET एग्ज़ाम में अपेयर करना पड़ेगा। और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो तो उस ऐसे में आपको दो साल का टाइम दिया जाता है पीजी कंप्लीट करने का, लेकिन पीएचडी में एडमिशन के लिए केवल एक साल के लिए आपका जो स्कोर कार्ड है वो वैलिड रहेगा। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आप सभी को इस चीज़ को समझना है। और आपकी जो स्क्रीन पे गिवन है आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ताकि आप बाद में भी इन चीज़ों को समझ सकें। इसके अलावा अगर आप UGC NET की तैयारी कर रहे हो तो आप एग्जाम मेंटोर ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं फ्रॉम प्ले स्टोर। इससे जो है आपकी तैयारी एग्जाम टारगेटेड हो जाएगी। अभी हमने टू मंथ का क्रैश कोर्स भी स्टार्ट किया है तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। लिंक गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर चेकआउट करें और अपने मोबाइल फ़ोन में ऐप को इंस्टॉल करें। Thank you so much.